नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। तो दोस्तों, राजस्थान थर्ड ग्रेड शिक्षक भर्ती 2024 को लेकर आप सबके लिए इस समय की बहुत बड़ी अपडेट है। जी हाँ दोस्तों, राजस्थान थर्ड ग्रेड की जो पात्रता परीक्षा है दोस्तों, उसको लेकर इस वीडियो में बात करेंगे। इसके अलावा मेंस एग्जाम को लेकर क्या अपडेट चल रही है। जी हाँ दोस्तों, राजस्थान रीट में प्री प्लस मेंस कब आयोजित होंगी दोस्तों, राजस्थान की जो रीट परीक्षा है उसको लेकर क्या अपडेट है, क्योंकि पूर्व में राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ के अध्यक्ष रहे और वर्तमान में बीजेपी सरकार के प्रमुख दोस्तों नेता उपेन्द्र यादव की तरफ से दोस्तों फाइनली ट्वीट आया है। एक बार मैं उनका ट्वीट भी दिखाऊंगा। उससे पहले आपको बता दूं दोस्तों कि 50% जो आरक्षण है, महिला आरक्षण है, उस पर दोस्तों सरकार एक बार फिर से बदलाव कर सकती है। 50% आरक्षण को वापस ले सकती है, क्योंकि लगातार सरकार का विरोध हो रहा है। और इसको लेकर उपेन्द्र यादव ने भी दोस्तों, क्योंकि वो भी बीजेपी से हैं, सरकार के सामने छात्रों का पक्ष रखा और उन्होंने मांग की है कि छात्रों के हित में ही फैसला लिया जाएगा, 50% आरक्षण नहीं होगा। पूरी जानकारी वीडियो में। इसके अलावा बाहरी राज्य की बीएड बीएसटीसी को लेकर भी बात करेंगे, तो वीडियो को आप पूरा जरूर देख लेना। साथ में अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले आप देख सकते हैं उपेन्द्र यादव का ट्वीट, अभी थोड़ी देर पहले उन्होंने ट्वीट किया है और इसमें आप देख सकते हो उपेन्द्र यादव ने क्या कहा है कि रीट पात्रता परीक्षा यानी कि रीट प्री एग्जाम, स्कूल व्याख्याता सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड की जो भर्ती है उसको लेकर और कंप्यूटर निदेशक की भर्ती शिक्षा विभाग में जल्द ही आएंगी। लेकिन तृतीय श्रेणी शिक्षा भर्ती में थोड़ा सा समय लगेगा, क्योंकि पहले रीट पात्रता होगी, उसके बाद ग्रेड थर्ड की भर्ती आएगी। तो दोस्तों आपको जो एग्जाम है वो जल्द ही देखने को मिल जाएगी। रीट पात्रता परीक्षा को लेकर लाखों विद्यार्थी यहाँ पर दोस्तों बोर्ड की तरफ से जो नोटिफिकेशन जारी होना है उसका इंतजार कर रहे हैं। और वहीं दोस्तों रीट पात्रता परीक्षा का नोटिफिकेशन जल्द ही जारी होगा। अगला महीना जो अगस्त का महीना है आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। दो साल बाद दोस्तों राजस्थान में रीट होने जा रहा है। इससे पहले 2022 में जुलाई के महीने में रीट हुआ था, उसके बाद इस साल अब रीट होगा। रीट पात्रता परीक्षा का नोटिफिकेशन राजस्थान अजमेर बोर्ड के द्वारा जारी किया जाएगा। जो अजमेर बोर्ड है जिसके द्वारा टेंथ और ट्वेल्थ की बोर्ड एग्जाम कंडक्ट कराई जाती है, उसी बोर्ड के द्वारा राजस्थान रीट परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। वहीं दोस्तों अगर बात करें अजमेर बोर्ड तो इसका नोटिफिकेशन जारी करेगा। इस 50% जो आरक्षण है, महिला आरक्षण का लगातार विरोध चलने से संशोधन किया जाएगा। उपचुनाव का बहिष्कार करने की चेतावनी दी थी। राजस्थान युवा शक्ति एकीकृत महासंघ ने कलेक्ट्रेट पहुंचे नारेबाजी की। उपचुनाव आने वाले हैं दो से तीन महीने बाद। इसी में दोस्तों छात्रों ने उपचुनाव में बीजेपी सरकार का बहिष्कार करने का कहा है, इसीलिए सरकार 50% महिला आरक्षण को वापस लेगी और इसमें 30% की बजाय 33% या फिर पैंतीस परसेंट आरक्षण करेगी, यानी कि आपका आरक्षण पचास परसेंट नहीं लागू होगा, क्योंकि राजस्थान ही नहीं दोस्तों, अगर आप केंद्र में भी देखोगे तो केंद्र में भी महिलाओं को तीस परसेंट ही आरक्षण मिला हुआ है। सिर्फ राजस्थान में चुनाव और वोट की वजह से ये सरकार ने बयान दिया था, हालाँकि लागू नहीं किया गया है। और इससे पहले कुछ दिन पहले ही बोर्ड के जो अध्यक्ष, जो आपके अध्यक्ष हैं, उसकी नियुक्ति को लेकर दोस्तों शिक्षा मंत्री की तरफ से मीटिंग ली गई थी, जिसमें बोर्ड अधिकारी मौजूद रहे बाकी के, और जल्द ही उन्होंने कहा है कि रीट भी परीक्षा आयोजित कराई जाएगी और साथ में नया अध्यक्ष भी बनाया जाएगा। तो विश्वसनीय सूत्रों से अपडेट है, अगस्त महीने में आपका नोटिफिकेशन रीट का आ जाएगा। तो दोस्तों तैयारी अभी से स्टार्ट करते हैं। आप ये ना सोचें कि मेरे को तैयारी करने के लिए समय मिलेगा, बिल्कुल भी समय नहीं मिलेगा। अगर अगस्त में फॉर्म भरे जाते हैं, अक्टूबर में ही पेपर बोर्ड कंडक्ट करा लेगा, क्योंकि अगस्त, सितंबर, अक्टूबर तीन महीने का समय या ढाई से तीन महीने का समय आपको दिया जाएगा। इसीलिए आप कोशिश करें कि पहले ही सिलेबस कंप्लीट कर लें अपना और आराम से दोस्तों अपनी तैयारी कंटिन्यूस करते रहें। रीट पात्रता परीक्षा का जो नोटिफिकेशन है वो अजमेर बोर्ड जारी करेगा। अब बात कर लेते हैं मेंस एग्जाम को लेकर। देखिए पचास परसेंट को लेकर सरकार पर लगातार दबाव बना हुआ है, इसीलिए सरकार पचास परसेंट जो महिला आरक्षण है दोस्तों इसको वापस लेगी और इसकी जगह जो आरक्षण वापस लिया जाएगा दोस्तों बोर्ड की तरफ से आरक्षण में दोस्तों यहाँ पर छात्रों को तैंतीस परसेंट या फिर पैंतीस परसेंट आरक्षण देखने को मिलेगा। तो सरकार की तरफ से इस पर दबाव है छात्रों का, इसीलिए सरकार इसको लेकर दोस्तों अपडेट रहे कि आने वाले जब आपका रीट का नोटिफिकेशन आएगा उसमें तो पचास परसेंट का कोई भी मायना नहीं है, क्योंकि उसमें पचास परसेंट नहीं, ग्रेड थर्ड जो आपकी मेंस एग्जाम है जैसे कि सिलेक्शन होगा उसमें पचास परसेंट को लेकर कहा गया था। तो अभी रीट जब तक नोटिफिकेशन आएगा तब तक कोई भी दिक्कत नहीं है। मेंस एग्जाम में अगर आरक्षण लागू भी करते हैं पचास परसेंट तो नोटिफिकेशन का विरोध होगा। नई रीट परीक्षा नए बोर्ड अध्यक्ष को लेकर दोस्तों जल्द ही बोर्ड नीति तैयार करेगा और आने वाले दोस्तों में आपके दो सप्ताह के अंदर ही रीट का नोटिफिकेशन आ जाएगा। अब बात कर लेते हैं जिन छात्रों का रीट पहले से ही पास है, जो मेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बता दूँ तीस से पैंतीस हज़ार पदों पर रीट की नई भर्ती आने वाली है। अभी से अपनी तैयारी करना स्टार्ट कर दें दोस्तों, तीस से पैंतीस हज़ार चौंतीस हज़ार पद एक्सपेक्टेड रहेंगे इसमें। लेवल फर्स्ट लेवल सेकंड दोनों के मिलाकर शाला दर्पण पोर्टल पर अभी अड़तीस हज़ार पद शिक्षकों के खाली चल रहे हैं। रीट में दोस्तों बाहरी राज्य से जिन छात्रों ने बीएड किया है या फिर बीएसटीसी किया है उनको लिए बता दूँ कि उनकी यहाँ पर दोस्तों मान्यता तो रद्द नहीं होगी, लेकिन कुछ ऐसी कॉलेज हैं जिन्होंने बीएसटीसी बाहरी राज्यों से किया, उसकी जांच चल रही है कि अगर उन कॉलेजों की मान्यता रद्द हो चुकी है तो उनकी बीएसटीसी को मान्य घोषित नहीं किया जाएगा। ऐसा 2021 की जो भर्ती हुई थी, दो हज़ार बाईस की माफ़ कीजिएगा, उसमें काफ़ी सारे विद्यार्थी ऐसे तो बाहरी राज्य से बीएसटीसी की थी, सिलेक्शन हो गया था, लेकिन जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन उस समय उस बीएड जहाँ से उन्होंने बीएड किया था, बीएसटीसी किया था, उस कॉलेज की मान्यता रद्द हो चुकी है। इसीलिए आप किसी के बहकावे में आकर बाहरी राज्य से एसटीसी या बीएड ना करें, कोई प्रतिष्ठित या जानी मानी कॉलेज से ही बीएसटीसी करें, क्योंकि आजकल इस चीज़ को धंधा बना लिया गया है। काफ़ी सारी नई कॉलेज ओपन हो गई हैं, और इसीलिए राजस्थान के युवा, काफ़ी सारे युवा बाहरी राज्यों से बी एस टी सी करते हैं, जिनकी बाद में डिग्रियाँ रद्द हो जाती हैं। तो इस चीज़ को भी दोस्तों आपको देख लेना है। कोशिश करें राजस्थान से ही करें ताकि आपको भी बेनिफिट मिलेगा। सरकार इस समय जो टोटल सीट रहती है सौ परसेंट, उसमें से बाहरी राज्यों के लिए पाँच परसेंट सीटें रहती हैं और राजस्थान निवासियों के लिए पंचानवे परसेंट। तो इसमें जो पाँच परसेंट है उसमें बाहरी राज्य की B Ed B S T C को सरकार शामिल कर सकती है, क्योंकि दोस्तों पाँच परसेंट आरक्षण महिलाओं को देगी, पचास परसेंट दिया, पाँच परसेंट दिया जाएगा, पैंतीस परसेंट। तो कहीं ना कहीं ये अच्छा प्लस पॉइंट रहेगा जो राजस्थान के युवा हैं, जो वास्तव में राजस्थान से बी एस टी सी किया है, बी एड किया है, उनके लिए अच्छी अपडेट हो जाएगी, साथ में उनको मौका भी ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि बाहरी राज्य के काफ़ी सारे छात्र B Ed B S T C करके उनकी सीटों को ले जाते हैं और उनका सिलेक्शन नहीं हो पाता है। पाँच परसेंट कोटा में रखा जाएगा और इसका नोटिफिकेशन आने वाले दोस्तों जो दिनों में देखने को मिलेगा रीट का। रीट पात्रता को लेकर तो देखिए नोटिफिकेशन आ चुका है, अभी थोड़ी देर पहले ही आया, आप ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से भी देख सकते हो। उपेन्द्र यादव के द्वारा किया गया है कि जल्द ही रीट पात्रता परीक्षा का नोटिफिकेशन जारी होगा। बड़ी संख्या में इस बार पंद्रह लाख के आसपास आवेदन आने की उम्मीद है। वहीं दोस्तों अगर मुख्य परीक्षा की बात करें तो नौ लाख विद्यार्थी तैयारी कर रहे हैं, आठ से नौ लाख, और जो प्री में पास होंगे वो भी तैयारी करेंगे तो उसमें भी पंद्रह से बीस लाख फॉर्म भर जाएंगे, क्योंकि पहले से विद्यार्थी आठ लाख जो पहले रीट पात्रता हुई दो हज़ार बाईस में, उस समय नौ लाख विद्यार्थी पास हुए थे, उसमें से अड़तालीस लाख का सिलेक्शन हो चुका है, अड़तालीस हज़ार का माफ़ कीजिएगा। तो बाकी के जो विद्यार्थी बचे हुए हैं उनका द्वारा से जब भर्ती होगी तो वो भी उसमें भाग लेंगे। प्लस जो नए विद्यार्थी उन्होंने दो साल में B Ed B S T C किया है, बाहरी राज्यों से किया है, या फिर पहले जो तीन लाख विद्यार्थी जो रीट पास नहीं कर पाए थे दो हज़ार बाईस में, वो भी विद्यार्थी इसमें शामिल होंगे। तो ओवरऑल पंद्रह लाख तो फॉर्म आपके प्री में भरे जाएंगे, पंद्रह लाख ही फॉर्म आपके मेंस में आएंगे। तो कंपटीशन इस बार हार्ड रहेगा, महिला आरक्षण भी बढ़ जाएगा, तो लड़कों को ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, लड़कियों को भी मेहनत करने की ज़रूरत है, क्योंकि लड़कियां इस समय बी एस टी सी काफ़ी ज़्यादा कर रही हैं। तो तैयारी करते रहें दोस्तों। राजस्थान थर्ड ग्रेड शिक्षक भर्ती की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।